हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Competitive Academia में। चलिए शुरुआत करते हैं आज के करंट कैप्सूल की। लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। आपसे हम लोग क्या करेंगे कि न्यूज़ बहुत कम ही होती हैं, चार या पाँच छः न्यूज़ होती हैं, तो साथ में हम लोग ये करेंगे कि जो UPSC में पहले प्रश्न आ चुके हैं उनको देखते हुए चलेंगे। रोज़ाना जो भी हम टॉपिक डिस्कस करेंगे उससे रिलेटेड अगर कोई प्रश्न UPSC में आया हुआ है पीछे तो उसको भी हम साथ में डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहली न्यूज़ है, निर्वाचन आयोग ने 21 मई 2020 को महाराष्ट्र विधानसभा के सदस्यों द्वारा महाराष्ट्र विधान परिषद के लिए द्विवार्षिक चुनाव कराने का फैसला लिया है। तो कॉन्टेक्स्ट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन विधान परिषद ये जिस बॉडी का चुनाव होना है उसके बारे में हम जान लेते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि द्विसदनीय कुछ राज्यों में व्यवस्था की गई है, दो सदन होते हैं, एक तो विधानसभा और दूसरा विधान परिषद। जो विधानसभा होता है उसको लोकप्रिय सदन कहा जाता है या निम्न सदन कहा जाता है, और जो दूसरा है विधान परिषद उसे उच्च सदन कहा जाता है। केंद्र में भी यही व्यवस्था है, लोकसभा जिसको निम्न सदन कहते हैं और राज्यसभा जिसे उच्च सदन कहते हैं। लेकिन ये एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी ये शब्द नहीं आया हुआ है निम्न सदन या उच्च सदन। ये जैसा कि पार्लियामेंट्री सिस्टम हमने इंग्लैंड से लिया हुआ है, तो वहाँ का जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है उसको उच्च सदन बोलते हैं और जो हाउस ऑफ कॉमन है उसको निम्न सदन बोलते हैं। तो वहीं से इंस्पायर होकर के ये नाम प्रचलित हुए हैं अपने यहाँ पर, लेकिन ऐसा कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। तो जैसा कि आपको पता है दो सदन होते हैं, एक विधानसभा और दूसरा विधान परिषद। तो विधानसभा के जो सदस्य होते हैं वो तो डायरेक्टली चुने जाते हैं, लेकिन जो विधान परिषद के सदस्य होते हैं इनमें कुछ का तो अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है, बाकी कुछ ऐसे होते हैं जो राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं संबंधित राज्य के, और इनकी अधिकतम संख्या विधानसभा की एक तिहाई होती है। यानी कि जिस राज्य की हम बात करेंगे उस राज्य में जो विधानसभा है उसकी कुल संख्या के एक तिहाई से अधिकतम वहां पर विधान परिषद के सदस्यों की संख्या नहीं होगी और न्यूनतम 40 हो सकती है। लेकिन एक्चुअल में क्या संख्या होगी ये संसद डिसाइड करती है। इसके अलावा इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है और जो विधानसभा के सदस्य हैं उनका तो पता है आपको पाँच साल का होता है। तो दो दो साल पे यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है कि द्विवार्षिक चुनाव, तो कुछ सदस्य उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है ना, ये एक खत्म होने वाला सदस्य सदन नहीं है, तो हर दो दो साल पे इनमें से एक तिहाई सदस्यों का चुनाव होता है।
कहाँ कहाँ पर विधान परिषद है? उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। अभी जम्मू और कश्मीर में थी, लेकिन जम्मू को, जम्मू कश्मीर को यूटी बना दिया गया है, लद्दाख को भी यूटी बना दिया गया है, तो वहाँ पर अब ये विधान परिषद भी नहीं रहेगी। हालांकि वहाँ पर विधानसभा रहेगी, जैसे कि दिल्ली और पुदुचेरी में व्यवस्था की गई है कि वहाँ पर विधानसभा है, वैसे ही कश्मीर में भी विधानसभा रहेगी, लेकिन विधान परिषद नहीं रहेगा। गठन, विधान परिषद से संबंधित जो गठन है ये संविधान के अनुच्छेद 169, 171 का 1 और 171 का 2, इन अनुच्छेदों में इससे, इसके गठन से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। कैसे गठन होता है? विधानसभा में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित प्रस्ताव को संघीय संसद के पास भेजा जाता है। ये जो राज्य प्रस्ताव पारित करेंगे जिनको अपने यहाँ पर विधान परिषद बनानी है या अगर बनी है तो उसको समाप्त करना है, तो अपने राज्यों के जो विधानसभा में जितने कुल सदस्य हैं उनकी कुल सदस्य संख्या और उपस्थित और वोट देने वाले जो हैं उनकी दो तिहाई सदस्य संख्या इस बहुमत से पारित होकर के भेजा जाता है, यानी कि विशेष बहुमत से। इसके पश्चात आर्टिकल 171 के क्लॉज 2 में दिया गया है कि लोकसभा एवं राज्यसभा ये साधारण बहुमत से प्रस्ताव को पारित करेंगे। उसके बाद इस प्रस्ताव को राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा, राष्ट्रपति साइन कर देता है तो विधान परिषद के गठन को मंजूरी मिल जाती है, या अगर वहां पर विधान परिषद है किसी राज्य में तो वो समाप्त हो जाती है। दोनों की प्रोसेस सेम ही है, बनाने के भी और खत्म करने की भी। निर्वाचन पद्धति इसमें देख लेते हैं कैसे कैसे चुने जाते हैं सदस्य, कहाँ कहाँ से। जो इसके वन थर्ड सदस्य हैं वो स्थानीय निकायों जैसे कि नगर पालिका बोर्ड हो गया, इसके द्वारा चुने जाते हैं। एक बटे बारह सदस्यों को राज्य में रह रहे तीन वर्ष से अधिक जो स्नातक हैं, जिनको तीन साल हो गए स्नातक किए हुए, वो चुनते हैं। एक बटे बारह सदस्यों का निर्वाचन जो तीन वर्ष से अध्यापन का कार्य कर रहे हैं वो अध्यापक चुनते हैं। और एक बटे तीन सदस्यों का जो चुनाव है वो विधानसभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। जो बाकी बचे हुए सदस्य हैं ये राज्यपाल के द्वारा कुछ क्षेत्रों से नामांकित किए जाते हैं। वो कौन-कौन से क्षेत्र हैं? साहित्य, विज्ञान, कला, सहकारिता आंदोलन और समाज सेवा। तो इसके बारे में इतना ही था। अगला है चकमा और हाजोंग। तो ये चर्चा में क्यों है?
पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय ने अरुणाचल प्रदेश सरकार को निर्देश दिए हैं कि चकमा और हाजोंग ये जो शरणार्थी हैं इन्हें कोविड नाइन्टीन राहत योजना में सम्मिलित किया जाए। तो कॉन्टेक्स्ट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जो चकमा और हाजोंग ये जो ट्राइबल ग्रुप है ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में जान लेते हैं। ये मेनली पहले चटगांव का जो पहाड़ी इलाका है वहाँ पर रहते थे। ये कुछ चटगांव पहाड़ी इलाके का कुछ एरिया बांग्लादेश और कुछ एरिया इंडिया में आता है। तो चटगांव जो है ये बांग्लादेश में है, लेकिन जो उसका हिली रीजन है उसका कुछ पार्ट इंडिया में आता है। उसी के आसपास के एरिया में चकमा और हाजोंग ये रहते थे, जिनमें से अधिकांश लोग बांग्लादेश में रहते थे। जो चकमा हैं ये बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, जबकि हाजोंग जो है वो अधिकांश हिंदू हैं। ये मुख्यतः पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, म्यांमार और नॉर्थ ईस्ट के जो बाकी राज्य हैं वहाँ पर ये पाए जाते हैं। ये बांग्लादेश में कर्नाफुली एक रिवर है, उसके ऊपर एक डैम बनाया गया था कप्ताई बांग। उसकी वजह से जो लेक बनी थी उसमें जहाँ पर ये लोग रह रहे थे वो एरिया जलमग्न हो गया था। तो ये लोग माइग्रेट करके पहले जो मिजोरम है वो असम का पार्ट था, तो लुसाई पहाड़ी जो एरिया है उधर से इन्होंने भारत में प्रवेश किया था। चकमा को नागरिकता 2015 में दे दी गई बहुत सारे नागरिकों को। इसके अलावा 2004 में इन्हें स्टेट की जो इलेक्शंस होते हैं उसमें वोटिंग राइट्स भी दे दिए गए। अगला है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्थान है Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research. इसकी जो सैद्धांतिक विज्ञान इकाई है इनकी प्रोफेसर शोभना नरसिम्हन, इनको American Academy of Arts and Science इसने अंतर्राष्ट्रीय मानद सदस्य के रूप में चुना है। अंतर्राष्ट्रीय academy of art and science इसमें उन थिंकर्स और लीडर्स या जो स्कॉलर्स हैं उनको चुना जाता है जिन्होंने विज्ञान, कला, मानविकी, सार्वजनिक जीवन में बहुत एक अच्छा प्रतिष्ठित मकाम हासिल किया है। और इनमें आप इसका अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि इसमें Charles Darwin, Albert Einstein, Nelson Mandela ऐसे जैसे महान व्यक्तित्व सम्मिलित हैं, उनको ये दर्जा दिया गया है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ऑनर है। किस लिए इनको दिया गया? इन्होंने साइंस में नैनो मटेरियल्स को लेकर के रिसर्च किया था। इन्होंने यह पता, ये पता लगाया था कि नैनो मटेरियल्स का आयाम और जो उनका आकार है अगर उसमें कमी आती है तो पदार्थ के भौतिक गुण किस प्रकार से प्रभावित होते हैं। और नैनो टेक्नोलॉजी इस टाइम आपको पता ही कितनी फेमस है, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जिसमें इसका उपयोग ना किया जा रहा हो। अधिकतर क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाता है।
तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। नाम याद रखिएगा, मेनली UPSC में पर्सन स्पेसिफिक प्रश्न नहीं आते हैं, लेकिन state psc में ऐसे प्रश्न आते हैं। अगला है साइरस। तो ये चर्चा में क्यों है और ये है क्या? साइरस का फुल फॉर्म है CubeSat imaging radar earth satellite. NASA ने अंतरिक्ष से भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोट की निगरानी के लिए इस रडार सिस्टम का उपयोग शुरू किया है। अंतरिक्ष से पृथ्वी पर भूकंपीय और ज्वालामुखी गतिविधि के कारण होने वाले जो भौतिक परिवर्तन है उनकी निगरानी करेगा और पहले से ही इन्फॉर्म कर देगा। इससे होगा क्या, अगर आपदा के पहले ही हमें जानकारी मिल जाएगी तो बाद में जो आपदा प्रबंधन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती, बहुत ज़्यादा समस्या आती, वो नहीं आएगी। तो इसमें हेल्प करेगा। तो मेनली बस आपको इसमें ये जानना है कि साइरस है क्या और ये किसका इनिशिएटिव है। तो साइरस एक सैटेलाइट है, सैटेलाइट लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा। काम क्या होगा, निगरानी करेगा। तो आज चार ही टॉपिक इंपॉर्टेंट थे। प्रश्न देख लेते हैं। जैसे कि अभी हमने साइरस डिस्कस किया है, तो वैसे ही पहले भी बहुत सारे जो सैटेलाइट या भेजे गए हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न आए हुए हैं। तो ये 2014 UPSC में प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से सही सुमेलित हैं। एक तरफ अंतरिक्ष यान दिए गए हैं, दूसरा दिया गया है कि उनका पर्पस क्या था भेजने का। पहला है कैसिनी ह्यूजेंस, शुक्र की परिक्रमा करना और डेटा को पृथ्वी तक पहुंचाना। दूसरा है मैसेंजर, बुध का मानचित्रण और अन्वेषण। तीसरा है वायजर 1 और 2, सौरमंडल के बाहर की जो ग्रह हैं उनकी खोज करना, एक्सोप्लैनेट्स की खोज करना। तो कैसिनी आपको पता है कि ये शनि की कक्षा में जो रिंग है उनकी स्टडी करने के लिए, उसके नेचुरल मून की स्टडी करने के लिए भेजा गया था। तो पहला गलत हो जाएगा, तो ए नहीं होगा इसका और सी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा। तो अगर आपको ये पता है कि कैसिनी किससे रिलेटेड है तो आपका ये प्रश्न सॉल्व हो जाएगा पहले से ही। बाकी दोनों सही हैं। और कैसिनी जो भेजा गया था इसमें European space agency, Italian space agency और नासा, इन तीनों का एक संयुक्त प्रोजेक्ट था, जबकि मैसेंजर और वायजर ये भी नासा के प्रोजेक्ट थे इंडिविजुअल। अगला, अगला प्रश्न है, अग्नि फोर के संबंध में निम्न कथनों में से कौन से कथन सही हैं? तो पहला है यह सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। दूसरा है यह केवल तरल प्रणोदक ईंधन का उपयोग करती है। और तीसरा है यह लगभग 7500 किलोमीटर दूर एक टन परमाणु आयुध ले जाने में सक्षम है।
तो पहला इसका स्टेटमेंट सही है। दूसरे में केवल दिया गया, तो मेनली ये देखा गया है ज़्यादातर कि कहीं पर अगर ये एक्सट्रीम वर्ड्स आते हैं केवल, तो ज़्यादातर ऐसे स्टेटमेंट रॉन्ग ही होते हैं। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि ये लिक्विड प्रोपेलेंट का नहीं बल्कि सॉलिड प्रोपेलेंट का प्रयोग करती है ये मिसाइल। और अग्नि फाइव की जो मारक क्षमता है वो लगभग 5000 किलोमीटर है। तो अग्नि फोर का जो अपग्रेडेड वर्जन है वो अग्नि फाइव है, तो अग्नि फोर की जो मारक क्षमता होगी वो 5000 से तो कम ही होगी, तो फिर इसका ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा केवल एक। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, और चलिए मिलते हैं कल कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।